हेलो एवरीवन, फिनस्टॉक्स में आपका स्वागत है, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस की, इन्वेस्टिंग के साथ में हम लोग बात कर लेते हैं Trading की। तो अगर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड अपडेट रहना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सीधे बेल आइकन को भी दबा ले ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही अच्छे स्टॉक के, मतलब अच्छा तो नहीं कह सकते, इनकी काफी परफॉर्मेंस डाउन रही है पिछले एक साल में, स्टॉक काफी टूट चुका है। सारी चीजें देखेंगे सीधे। आपको पहले आपको बता देना चाहेंगे इस स्टॉक के बारे में, इस स्टॉक का नाम क्या है। तो इस स्टॉक का नाम निकल के आ रहा है यहाँ बायोकॉन लिमिटेड। स्टॉक के एक एक चीज के बारे में डिस्कस करेंगे, सीधे आपको फंडामेंटल्स भी दिखाऊंगा और क्या इस स्टॉक में इतना बुरा क्यों हो रहा है, इस स्टॉक के साथ क्या चल रहा है, फंडामेंटल रीजन है या टेक्निकल है रीजन या फिर न्यूज है रीजन, वो सब जानेंगे। बाय होल्डर सेल रिकमेंडेशन पे भी मेरी चर्चा होगी। तो सीधे आपको पहले nse की वेबसाइट पर लेकर आऊंगा और कल के यानी पिछले दिन के जो कारोबार हुए हैं वहां पे आपको नजर दिलाना चाहूंगा। अगर पिछले दिन के कारोबार की बात करें तो स्टॉक देख सकते हो आप काफी टूटा है, लगभग लगभग साढ़े पांच परसेंट के आसपास स्टॉक टूटता हुआ आपको नजर आया है। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे कल के लो के बारे में तो आप देख सकते हो वो लो यहाँ पे तीन सौ बावन रुपये पचास पैसे का बन के आ रहा है। ओपन होता है स्टॉक तीन सौ तिरसठ रुपए का, तीन सौ छियासठ का एक हाई लगाता है, जबकि प्रीवियस क्लोजिंग आप तीन सौ चौहत्तर देख रहे हो, यानी वो प्रीवियस क्लोजिंग से नीचे खुलता है, प्रीवियस क्लोजिंग को टच भी नहीं कर पाता है, ठीक है, और फिर स्टॉक में गिरावट जारी हो जाती है, पैनिक सेलिंग सिचुएशन बन जाती है जैसे ही निफ्टी थोड़ी सी गिरती है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम का लेवल से पहले आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे ऑर्डर बुक में सेलिंग प्रेशर ही छोटे क्वांटिटी का ही भले है लेकिन सेलिंग प्रेशर है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात देखेंगे आप अब क्वांटिटी ट्रेडेड की तो seventy one lakh fifty one thousand, लगभग लगभग बहत्तर लाख शेयर्स की Trading हुई, जिसमें से सिर्फ मोटा मोटी मान के चले तो साढ़े नौ लाख शेयर्स की डिलीवरी उठेगी, तेरह परसेंट की डिलीवरी, बहुत ही पुअर डिलीवरी है। यानी कि यहाँ पे जितने भी लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग का फायदा उठाया है, वॉल्यूम तो हुआ है, वॉल्यूम होने का मेन रीजन आपको पता है क्या हो गया, वॉल्यूम होने का मेन रीजन आपको निकल गया यहाँ पे कि लोगों पांच परसेंट की इस गिरावट में हो सकता है किसी ने दो परसेंट की गिरावट से ही शॉर्ट सेलिंग शुरू कर दी हो तो तीन परसेंट का उसे मुनाफा मिल गया। तो यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग वाली वॉल्यूम ज्यादा लग रही है मेरे हिसाब से। बाकी देखते हैं आगे और देखेंगे, इसका चार्ट एनालाइज करेंगे तो वहां पे हमें कुछ और चीजें निकल के आएंगे। अब आते हैं पहला जो न्यूज है, एक बार न्यूज कवर करेंगे फिर फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स को देखेंगे। तो न्यूज यहाँ पे आप देख सकते हो, Biocon Biologics says clinical studies for drugs itol-, itolizumab initiated in India after approval of DCGI. Biocon partners US based Equillium INC has expanded its Equili-, Equilize study in systematic lupus erythematous. अगर मैं इस नाम के साथ जस्टिस नहीं कर पाया हूं तो मुझे आप माफी दे दीजिएगा, हो सकता है मैं समझ पढ़ नहीं पा रहा हूँ। Lupus nephritis and for ito itolizumab to clinical centre in India Biocon Limited say in a regulatory filing. यानी यहाँ पे बायोकॉन ने nse और bse को जो फाइलिंग, रेगुलेटरी फाइलिंग जो सबमिट करते हैं, वहां पे इन्होंने बताया इन्होंने कि इनके जो पार्टनर हैं, यूएस के जो पार्टनर हैं, उन्होंने क्या किया यहाँ पे एक आ, ये कोई डिजीज से रिलेटेड है, कोई रिसर्च से रिलेटेड है, उसका इनिशिएशन ये इंडिया में भी करने वाले हैं। किसके अप्रूवल के बाद? तो डीसीजीआई, ठीक है, डीसीजीआई के अप्रूवल के बाद यहाँ पे आपको काम शुरू होता हुआ दिखेगा। और ये थोड़ी सी हल्की फुल्की मुझे पॉजिटिव न्यूज लग रही है, क्योंकि अगर ऐसा होता है, देख सकते हो आप, in India about 45,000 patient are diagnosed with auto autoimmune disease systematic वो एसएलई जो डिजीज है ऑफ this year, और 20,000 पेशेंट हैव काइंडली इन्वॉल्वमेंट, यानी 20,000 और यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। तो ये लोग पूरा अपना रिसर्च यहाँ पे लगा रहे हैं और ये मेरे को लग रहा है कि इनका जो स्टार्टिंग में इन्होंने इनको जो परमिशन मिल जानी चाहिए तो इसका एक पॉजिटिव सा इम्पैक्ट हो जाएगा। अब आते हैं फाइनेंशियल्स पे। देखिए बेसिकली मुझे इस चीज के बारे में नहीं पता है, ये वाला जो यहाँ पे टर्म्स लिखा हुआ है उसका प्रोनाउंसिएशन मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, बट मुझे इतना पता है कि ये जो रिसर्च कर रहे हैं किसी एक खास डिजीज के ऊपर कर रहे हैं जिसका इन्हें डीसीजीआई से अप्रूवल मिल गया है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे फाइनेंशियल्स पे। स्टॉक की मार्केट कैप की बात करें तो 42,555 का यहाँ पे मार्केट कैप निकल के आ रहा है। वहीं करंट प्राइस की बात करें 354 देखने को मिल रहा है। हाई लो की बात करें तो ईयरली लो 52 वीक लो की अगर बात आप देखोगे तो 315 है और 480 52 वीक हाई है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो ये देख रहे हो, ये जो निकल कर रहा है ना 62.3, ये काफी ज्यादा हाई है और क्यों हाई है मुझे लग रहा है वो भी आपको दिखाना चाहूंगा। डेट टू इक्विटी की बात करें तो देखिए इस पॉइंट पे मुझे स्टॉक्स काफी अच्छा लगा क्योंकि डेट आप नेग्लिजिबल मान के चल सकते हो। आरओसी की बात कर ले, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड तो 10.3% का है, अच्छा है मान सकते हैं, ज्यादा बुरा नहीं है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 10.2% भी है, ये भी ठीक ठाक है। फेस वैल्यू की बात करें तो पांच रुपए के फेस वैल्यू है। Currently price to book value पे भी देखेंगे तो बुक वैल्यू यहाँ पे 65 का निकल के आ रहा है, तो प्राइस टू बुक वैल्यू भी काफी ज्यादा हो जाता है। अब आ जाते हैं नीचे यहाँ पे चार्ट पैटर्न पे। चार्ट पे अगर हम पीई रेशियो को देखेंगे, पीई रेशियो को कैलकुलेट करना शुरू करेंगे तो हम यहाँ पे लगा चुके हैं ऑल टाइम चार्ट पैटर्न, ठीक है। और इनका अगर देखा जाए तो ये 26 का जो पीई है, प्राइस मल्टीपल 26 के पीई पे ये न्यूट्रली इनका एवरेज निकल के आ रहा है और ये करंटली अभी 64 पे ट्रेड कर रहे हैं। तो इनको अपनी अर्निंग इंप्रूव करनी होगी, अर्निंग में इंप्रूवमेंट अगर ला दें और ये जो 64 के आसपास है अगर 50 तक ये अपने पीई रेशियो को भी जस्टिफाई कर दें तो इनके प्राइस में हमें मोमेंटम देखने को मिल जाएगा इस शेयर में, ठीक है।
अब आते हैं नीचे फाइनेंशियल्स पे। कॉन्स में देख ले इस कंपनी के तो स्टॉक ट्रेडिंग 5.4 टाइम्स आप देख सकते हो। अब आते हैं यहाँ पे जो हमें मेन चीज पे फोकस करना है, सेल्स की बात करेंगे हम यहाँ पे सेल्स डेटा पे। तो सेल्स डेटा जो दिसंबर 2018 का था, आप देख सकते हो 1541 करोड़ का, वो यहाँ पे 1840 करोड़ का है, यानी सिर्फ 300 करोड़ की इंप्रूवमेंट हुई है इन तीन सालों में। तो ये जो है जस्टिफाइबल नहीं है, ठीक है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर में भी हमें काफी इंप्रूवमेंट, कुछ भी इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिल रहा है, बल्कि अगर बात करें तो उल्टे गिरावट देखने को मिल रही है। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे देखेंगे तो एक रुपये इक्यासी पैसे का था और वहीं एक रुपये एक रुपये पंद्रह पैसे का है यहाँ पे। तो अर्निंग पर शेयर पे इनको खाला कंपनी है गुड क्वालिटी के, ठीक है। बात करेंगे यहाँ पे अगर आप देखेंगे अर्निंग पर शेयर में, यहाँ पे अगर ईयरली देखेंगे अर्निंग पर अर्निंग पर शेयर तो 2018 का ईपीएस यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको, जो कि तीन रुपये दस पैसे था, वो अब लगभग लगभग पांच रुपये छत्तीस पैसे हो गया, जो कि आप ट्वाइस के आसपास मान सकते हो, ठीक है। ट्वाइस के आसपास पहुंचने वाला है ये अर्निंग पर शेयर ईयरली। तो ईयरली आपको जो अर्निंग ये पहुंचने वाला है, तो यहाँ पे और भी इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इबिटा मार्जिन की, अगर हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देखेंगे यहाँ पे तो भी ये भी काफी इंप्रूविंग है, ठीक है। आप देखेंगे यहाँ पे चौदह सौ, यहाँ से अगर देखें टेन ईयर में तो चार सौ छिहत्तर करोड़ का जो यहाँ पे सेल्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था वो यहाँ पे चौदह सौ है, ठीक है। बट वहीं पे अगर देखें मार्च ट्वेंटी वन की हम बात कर ले या मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी की बात कर ले, तो इससे इनका जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वो कम हमें दिख रहा है, जो कि अनसेटिस्फाइड है इन्वेस्टर्स को, बड़े इन्वेस्टर्स को, बड़े की प्लेयर को। अब नीचे हम आएंगे यहाँ पे देखेंगे स्टॉक प्राइस सीएजीआर, तो स्टॉक प्राइस सीएजीआर टेन ईयर में 23% का है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट के लिए मेरे लिए ये प्राइस जस्टिफाइबल है और मैं यहाँ पे अच्छी गिरावट, मतलब प्राइस टू अर्निंग रेशियो जब तक सुधरेगी नहीं, मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला हूँ। बट हाँ, मुझे एक बार पी रेशियो 50 के आसपास दिख गई तो मैं इन्वेस्टमेंट करना इसमें शुरू कर दूंगा। बात करते हैं यहाँ पे फाइव ईयर की तो नाइनटीन परसेंट का है, वेरी पुअर। थ्री ईयर में पांच परसेंट की ग्रोथ, सिर्फ वन ईयर में ट्वेंटी सिक्स परसेंट का लॉस, तो ये मुझे अच्छा नहीं लगा। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो बारह परसेंट दस है, यहाँ पे देख सकते हो बारह परसेंट का सीएजीआर मिल रहा है हमें टेन ईयर में, पांच परसेंट का सीएजीआर, ग्यारह ईयर का सी, ग्यारह परसेंट का और दस परसेंट का, लगभग दस परसेंट का सीएजीआर मिल रहा है हमें पूरा अगर ईयरली देखें तो। सेल्स ग्रोथ से ज्यादा जो है यहाँ पे फोकस हम देखेंगे सेल्स ग्रोथ में, तो सेल्स ग्रोथ जो हमारा है वो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का मात्र एट परसेंट से इंक्रीज हुआ है, जो कि बिल्कुल जस्टिफाइबल नहीं है। थ्री ईयर का देखें तो ट्वेंटी परसेंट है, फाइव ईयर का देखें सिक्सटीन परसेंट, टेन ईयर का फिफ्टीन परसेंट, तो ये जस्टिफाइबल है, बट ये लास्ट वाला डेटा जो है जस्टिफाइबल नहीं है। अब आते हैं इनके जो मेन चीज है, इन्होंने एसेट जो एलोकेशन है, एसेट पे भी यहाँ पे काफी इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। अठारह हजार चार सौ नब्बे का था और यहाँ पे अठारह हजार सात सौ सतासी का, चौदह हजार चार सौ चौदह का, तो एसेट तो ये बढ़ा रहे हैं, ठीक है, एसेट इनमें नो डाउट बढ़ रहा है, बट इन्हें अर्निंग पर शेयर में भी बहुत कुछ करना पड़ेगा।
अब बात करेंगे डेटर डेज। डेटर डेज क्या होता है, मान लीजिए अगर कोई कंपनी कोई प्रोडक्ट बेचती है तो उस पैसे की पेमेंट कितने दिन में आ जानी है, तो वो डेटर डेज आप देख सकते हो 71 से सुधर के हुआ है यहाँ पे 63, उसके पहले जो यहाँ पे 86 था, 94 था, तो ये डेटर डेज इंप्रूवमेंट है, तो ये एक अच्छी गुड क्वालिटी है आपको देखने को मिल रही है। बात करेंगे यहाँ पे प्रोमोटर्स की होल्डिंग का, तो वो कांस्टेंट हमें देखने को मिल रहा है, लगभग लगभग 60% के आसपास है यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग 2018 में, और अभी देखें 21 में भी तो ये 60% के आसपास ही है। पब्लिक इन्वॉल्वमेंट की अगर बात करें तो पब्लिक का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे सोलह परसेंट था और पंद्रह पॉइंट यहाँ पे फोर सिक्स है, फिफ्टीन पॉइंट फोर सिक्स है, तो पब्लिक इन्वॉल्वमेंट भी कांस्टेंट ही है। मेनली यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डी I Is और एफ I Is का एक्शन हुआ है। डी I Is ने यहाँ पे माल एक्वायर किया हुआ है और एफ I Is ने माल जो है वो डंप किया हुआ है इनका, क्योंकि आप देख सकते हो अठारह परसेंट से साढ़े पंद्रह परसेंट पे आ गए और ये लगभग चार परसेंट से साढ़े सात परसेंट पे आ गए, तो डी I Is के यहाँ पे भरोसा बरकरार है। अब आते हैं शेयर प्राइस के, यहाँ पे मोमेंटम के ऊपर हम लोग नजर डालेंगे और मोमेंटम के ऊपर नजर डालने के लिए मैं यहाँ पे एक बार शेयर प्राइस ओपन करना चाहूंगा। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा बायोकॉन का चार्ट पैटर्न। ये काफी एक अब बे अगर हम लोग देखेंगे चार्ट पैटर्न में, यहाँ पे चार्ट पैटर्न मैंने ओपन कर लिया है, तो ये वाला लेवल अब इसके लिए एक जो लेवल यहाँ पे ड्रॉ करके आपको दिखा रहा हूँ, करंटली वीडियो काफी लंबी हो गई है, तो ये वाला जो लेवल निकल के आ रहा है ये काफी आपको एक रेसिस्टेंस का लेवल निकल के आ रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने एक बार ब्रेक कर, करने की कोशिश की थी, बट गैप अप के बाद फिर से एक बार डाउन स्लगिशनेस आ गया और ये रेसिस्टेंस काफी बरकरार है अभी। ये लेवल अगर आपको बताना चाहूँ एग्जाम एग्जैक्टली लेवल्स पे, तो ये लेवल आपको निकल के आ रहा है यहाँ पे लगभग लगभग आप मान के चल सकते हो 379 का जो लेवल है, काफी बड़ा रेसिस्टेंस यहाँ पे रोल प्ले कर रहा है। अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है तो ये जो यहाँ पे गैप डाउन हुआ था, ये गैप डाउन, ये लेवल आपको कहाँ तक जा सकता है वो सीधे आपको बता दूं, थ्री फोर थर्टी एट तक ये स्टॉक इजीली जा सकता है। अगर ये 379 का लेवल ब्रेक कर सकता है, four, twenty, four thirty eight, four forty आप मान सकते हो, फोर फोर्टी का लेवल कहीं नहीं गया इस स्टॉक के लिए। अब फटाफट से देख लेते हैं कोई टारगेट वगैरह है मनी कंट्रोल पे, तो वो भी आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ। पहले वॉल्यूम का एनालाइज आपको दे दूं। यहाँ पे वॉल्यूम की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम हुआ है कल के दिन 74 लाख का, तो वो जो गिरावट वाला वॉल्यूम है, यानी कि प्राइस गिर रहा है वॉल्यूम बढ़ रहा है, यानी कि पब्लिक को इंटरेस्ट वहां पे नहीं है। अगर यहीं वहीं हम लोग यहाँ पे भी देखें कल के दिन का, तो कल के दिन का जो वॉल्यूम हुआ है, जो ये ग्रीन कैंडल का वॉल्यूम देख रहे हो, उससे भी बड़ा कल के रेड कैंडल का वॉल्यूम हुआ है। यानी यहाँ पे इंटरेस्ट लोगों को उतना ज्यादा नहीं है और लोग यहाँ से शेयर जो है खतरनाक ब्रेकडाउन की सिचुएशन बनी हुई है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे फिबोनाची के लेवल्स का। तो फिबोनाची के लेवल्स हम लोग वीकली बेसिस पे अगर देखें यहाँ पे तो सपोर्ट 349 का है, 341 का और 328 का सपोर्ट है, ठीक है। वहीं रेसिस्टेंस की हम लोग बात करें 375 का आर वन है, 383 का are to है और 396 का यहाँ पे आर थ्री निकल के आ रहा है। तो ये हो गया आपको सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस के लेवल। इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मैं तभी करूंगा जब मुझे पीई रेशियो एक एक अच्छे लेवल पे मिलेगा। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर, सब खैर, आप अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, प्लीज एंड तक जरूर देखिएगा। जय हिंद, जय भारत।